डिली करें न्यूस में अभी की खबर है न्यायमूर्ती कियस पोटास्वामी का निधन हाली में न्यायमूर्ती कियस पोटास्वामी का 98 वर्ष की आयू में निधन हो गया न्यायमूर्थी पोटास्वामी भारती उच्छुतम न्यायाले में गुपनियता की अधिकार की एतिहासिक मामले में मुख्य याचिपा करता की रूप में जाने जाते थे इनका जन्मु फर्वरी 1926 में बेंगलुरू के निकट हुआ था। इन्होंने मैसूर के महराजा कॉलेज और बेंगलुरू के सरकारी लोग कॉलेज से अपनी सिक्षा प्राप्त की। इन्होंने 1952 में वकील के रूप में नामांकन कराया और अपने कानूनी करियर की से तक न्यायाधीश के रूप में सेवा दी। सेवा निवृत्य के बाद इन्हें बेंगलुरू में केंद्री प्रशास्तिक न्यायाधी करण का पहला उपाध्यक्ष नियुक्त किया जहां इन्होंने प्रशास्तिक कानून के मामलों में दिशानिर्देशों का निर्माड क इसके अतरिक्त इन्होंने आंदरप्रदेश की पिछड़े वर्ग आयों की अध्यक्षता भी की जो समाजिक न्याय और पिछड़े वर्गों की अधिकारों में सहायक था। इस एतिहासिक फैसले ने भारत में डिस्टन निच्टा और व्यक्तिकत स्वतंतरता के शीत्र में बड़ा बदलाव लाया। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। दो इन्होंने करनाटक उच्च न्यायाले में 1986 तक न्यायधिश के रूप में सेवा दी। उपर युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। एक एवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनो, डी न तो एक और नहीं दो। इस प्रशका उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दे अभी के लिए बस इतना ही धन्यवाद। दियो व्यूवर्स अपने एक्जाम की तयारी को और बहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूले। झाल